इस वीडियो में हम sequence के बारे में जानेंगे कि sequence क्या होता है और sequence कैसे क्रिएट करते हैं। तो इस वीडियो को मिस नहीं करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। sequence प्रोजेक्ट के अंदर एक टाइमलाइन है। प्रोजेक्ट पैनल के अंदर सीक्वेंसेस को स्टोर किया जाता है। क्लिप्स के जैसे सीक्वेंसेस का अपना आइकन होता है। sequence एक प्रोजेक्ट के समान नहीं है क्योंकि एक प्रोजेक्ट में कई सीक्वेंसेस हो सकते हैं। अगर आप लॉन्ग मूवी एडिट कर रहे हो तो एक sequence में फुल लेंथ मूवी, दूसरे sequence में टू मिनट थिएटिकल ट्रेलर, तीसरे sequence में थर्टी सेकेंड का टेलीविज़न कमर्शियल हो सकता है। sequence क्रिएट करने के सिक्स वेज हैं। न्यू आइटम बटन पे क्लिक करके sequence पे क्लिक करें, फाइल पे क्लिक करें और फिर न्यू और फिर sequence पे क्लिक करें। अगर अभी कोई sequence नहीं है तो मीडिया को ड्रैग करके पहले प्रोजेक्ट पैनल में, फिर प्रोजेक्ट पैनल से मीडिया को ड्रैग करके टाइमलाइन पैनल में ड्रॉप करें तो sequence क्रिएट हो जाएगा। मीडिया को प्रोजेक्ट पैनल से न्यू आइटम बटन पे ड्रॉप करें, न्यू sequence क्रिएट हो जाएगा, जैसा यहाँ पे देख सकते हैं। प्रोजेक्ट पैनल में क्लिप पे राइट क्लिक कर करें। ध्यान रखें कि sequence पे राइट क्लिक ना करें। फिर उसके बाद न्यू sequence फ्रॉम क्लिप पे क्लिक करें तो ये देख सकते हैं यहाँ पे एक और sequence क्रिएट हो गया है। कीबोर्ड को यूज करके कंट्रोल प्लस एन प्रेस करें विंडोज़ में और कमांड प्लस एन प्रेस करें मैक में। ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये पहले से प्रीसेट बनाया हुआ है कैमरा के हिसाब से। जैसे यहाँ पे ये देख सकते हैं, इसकी डिस्क्रिप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, इसका फ्रेम साइज क्या है, फ्रेम रेट क्या है, और यहाँ से सेटिंग से यहाँ से चूज कर सकते हैं। एडिटिंग मोड यहाँ से कौन सा चूज करना है यहाँ से फॉर्मेट, फिर यहाँ पे ओके प्रेस कर सकते हैं। जब आप मैक्सिमम बिट डेप्थ सेलेक्ट करते हैं तो प्रीमियर प्रो स्पेशल इफेक्ट्स को मैक्सिमम क्वालिटी पे रेंडर करेगा, और जब आप मैक्सिमम रेंडर क्वालिटी पे सिलेक्ट करते हैं तो प्रीमियर प्रो इमेजेस को स्केल करने के लिए एडवांस्ड सिस्टम को यूज करेगा। इन दोनों ऑप्शन को आप कभी भी इनेबल कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट में, और यहाँ से आप अपना प्रीसेट भी बना सकते हैं सेव प्रीसेट करके। यहाँ पे अपने sequence का नाम दे दें और फिर ओके पे क्लिक करें तो sequence क्रिएट हो जाएगा। अगर आप श्योर नहीं हैं कि कौन सा sequence सेटिंग आप यूज करें तो प्रीमियर प्रो आपको ऑप्शन देता है ओरिजिनल मीडिया पे बेस्ड sequence क्रिएट करने के लिए। अगर अभी कोई sequence नहीं है तो मीडिया को ड्रैग करके पहले प्रोजेक्ट पैनल में, फिर प्रोजेक्ट पैनल से मीडिया को ड्रैग करके टाइमलाइन पैनल में ड्रॉप करें तो sequence क्रिएट हो जाएगा। मीडिया को प्रोजेक्ट पैनल से न्यू आइटम बटन पे ड्रॉप करें, न्यू sequence क्रिएट हो जाएगा, जैसा यहाँ पे देख सकते हैं। प्रोजेक्ट पैनल में क्लिप पे राइट क्लिक कर करें, ध्यान रखें कि sequence पे राइट क्लिक ना करें। फिर उसके बाद न्यू sequence फ्रॉम क्लिप पे क्लिक करें तो ये देख सकते हैं यहाँ पे एक और sequence क्रिएट हो गया है।